Hi friends, ExamDynamics channel में आप सबका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने जो है Plateaus की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है, जिसमें हमने Chota Nagpur Plateau, Meghalaya प्लेटू जिसे Shillong Plateau कहते हैं, सेंट्रल हाईलैंड्स जिसमें हमने जो है सेंट्रल हाईलैंड्स में हमने Malwa plateau, Bundelkhand plateau और रीवा पन्ना प्लेटू कवर कर लिया है। उसके बाद में हमने जो है Bhaghelkhand plateau कवर किया है, जो कि मध्य प्रदेश के ईस्टर्न प्लेटू, ईस्टर्न पार्ट है, जो कि जिसे हम ईस्टर्न प्लेटू भी कहते हैं। उसके बाद जो है राजस्थान का हमने Marwar या Mewar plateau कवर कर लिया है, Deccan plateau कवर कर लिया है, Karnataka plateau कवर कर लिया है, Maharashtra plateau कवर कर लिया है। अच्छा, अब हम जानते हैं Chattisgarh Plains. अब प्लेटू की सीरीज़ में जो है मैंने Chattisgarh Plains के बारे में क्यों बात करी, ये इंपॉर्टेंट है। ये जो है एक्चुअल में जो है छत्तीसगढ़ प्लेन पूरे पेनिनसुलर प्लेटू में जो है सिर्फ यही प्लेन पाए जाते हैं, जो इसीलिए जो है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। मतलब it is the only plain worth in the name in peninsular plateau. ठीक है, अब यहाँ पे जो है प्लेन्स हैं, यहाँ पे rice fields, rich rice fields हैं, और इसकी जो शेप है वो सॉसर शेप्ड डिप्रेशन है यहाँ पे, जिसको जो है महानदी, अपर महानदी, एग्जैक्टली बता रही हूँ, अपर महानदी ड्रेन करती है। तो सॉसर शेप, जैसे प्लेट होती है ना, कप और प्याला, और वो जो प्लेट आती है उसमें नीचे चाय के प्याले में, तो चाय के प्याले के नीचे जो प्लेट होती है वो सॉसर शेप्ड डिप्रेशन की तरीके की इसका जो है शेप है छत्तीसगढ़ प्लेन का, और इसे अपर महानदी ड्रेन करती है। अच्छा, ये पूरा का पूरा जो बेसिन है, अपर महानदी जो बेसिन बनाती है, ये बेसिन है कहाँ पे एक्चुअल में? ये मैकाल रेंज और उड़ीसा हिल के बीच में है ये। तो ये अपर महानदी ये जो डिप्रेशन जो बना रही है, जो ये ड्रेन कर रही है छत्तीसगढ़ प्लेन को, ये जो है बीच में जो है इसके ऊपर जो है मैकाल रेंज है और नीचे जो है उड़ीसा, उड़ीसा हिल्स हैं। अच्छा, अब इसमें हम बात करते हैं इसके नॉर्थ में जो है Chota Nagpur Plateau है, इसके नॉर्थ ईस्ट में जो है रायगढ़ हिल्स हैं, इसके साउथ ईस्ट में रायपुर अपलैंड्स हैं, साउथ में इसके जो है Bastar plateau है, बस्तर का पठार है, और इसके वेस्ट में जो है मैकाल रेंजेस हैं। ठीक है, अब इसमें जो है हम बात करते हैं इसको Chattisgarh Plains जो है छत्तीसगढ़ नाम क्यों पड़ा? ये जो है हथाई वंशी राजपूत यहाँ पे राज करते थे, जिनके छत्तीस किले थे, छत्तीसगढ़ थे, इसी के नाम पे जो है छत्तीसगढ़ इस राज्य का नाम पड़ा, और यहाँ पे जो प्लेन्स पाए जाते हैं वो छत्तीसगढ़ प्लेन है। अच्छा, इसके कुछ कमर्शियल सेंटर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, तो आप पहचान जाएंगे कि इसमें मिनरल्स कौन-कौन से मिलते हैं। इसके कमर्शियल सेंटर्स इस प्रकार हैं: भिलाई, बिलासपुर, रायपुर, रायगढ़ और दुर्ग। और इसमें मिनरल्स कौन-कौन से हैं? इसमें मिनरल्स हैं आयरन ओर, बॉक्साइट।